नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग अठारह के आंदोलन के बारे में जानेंगे, जिसमें झारखंड का इसमें क्या योगदान रहा भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में। तो इसका हम लोग विस्तार से देखते हैं। झारखंड के कौन-कौन महापुरुष हुए जिन्होंने भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में अपना योगदान दिया, तो विस्तार पूर्वक हम लोग वन बाय वन करके जानने का प्रयास करते हैं। झारखंड में अठारह का विद्रोह का प्रारंभ, जो कि देवघर के रोहनी नामक गांव से प्रारंभ हुआ, जो कि 12 जून अठारह को प्रारंभ हुआ था। एक्चुअली झारखंड में विद्रोह का प्रारंभ होने का मुख्य कारण 12 जून अठारह को रोहनी गांव में पदस्थापित सैनिकों का बत्तीसवीं रेजिमेंट पर लेफ्टिनेंट नॉर्मन लेस्ली की हत्या कर दिया गया, जिसके कारण से देवघर से ही विद्रोह का प्रारंभ शुरू हुआ, जो कि आगे चलकर 30 जुलाई अठारह को हजारीबाग, रामगढ़ इन सारे जिलों में भी विद्रोह प्रारंभ हो चुका था। इस विद्रोह के समय रामगढ़ बटालियन का मुख्यालय रांची हुआ करता था। तब की बात है, विश्वनाथ सहदेव ने मुक्तवाहिनी सेना की स्थापना की, जो कि अठारह के विद्रोह में अविस्मरणीय योगदान दिया। विश्वनाथ सहदेव के अतिरिक्त गणपत राय व शेख भिखारी, जो कि सैनिकों का प्रमुख हुआ करते थे। मुक्तवाहिनी सेना, जो कि विश्वनाथ सहदेव के द्वारा स्थापित किया गया था, को वीर कुंवर सिंह, जो कि बिहार में अठारह की क्रांति के नेतृत्व करता थे, का सपोर्ट था, का सहमति मिल रहा था, जिसके कारण झारखंड में भी मुक्तवाहिनी सेना के द्वारा अविस्मरणीय योगदान दिया गया। इस विद्रोह के दौरान संपूर्ण सिंहभूम क्षेत्र में क्रांतिकारियों का नेतृत्व राजा अर्जुन सिंह ने किया था। बात करते हैं कमिश्नर सिम्पसन के आदेशानुसार 4 अक्टूबर अठारह को जयमंगल पांडे और नादिर अली को फांसी दे दी गई। बात करते हैं 8 जनवरी अठारह की घटना के बारे में। इसके प्रमुख नेता शेख भिखारी, जिसका जो कि उमराव सिंह का दीवान हुआ करते थे, तथा उमराव सिंह को चट्टूपालू में चट्टूपालू की घाटी में फांसी दे दी गई। इसी प्रकार सोलह सौ अंठावन को विश्वनाथ सहदेव और इक्कीस अप्रैल अठारह सौ सत्रह सौ अठारह सौ अंठावन को गणपत राय को रांची जिला स्कूल के मुख्य द्वार, जहाँ जो कि कदम का पेड़ हुआ करता था, में फांसी दे दी गई।
जो कि कमिश्नर डाल्टन के आदेशानुसार फांसी दी गई थी। गणपत राय को अठारह के विद्रोह में विद्रोहियों ने अपना सेनानायक बनाया। नीलम्बर पीतम्बर की बात करें तो नीलम्बर पीतम्बर ने पलामू क्षेत्र में अठारह के विद्रोह का नेतृत्व प्रदान किया था। इन्होंने चेरो, खरवार तथा भोक्ता को एकत्र कर सैन्य दल का गठन किया था। परंतु नीलम्बर पीतम्बर को 28 मार्च अठारह ईस्वी को लेस्ली लेस्लीगंज, जो कि पलामू में स्थित था, में एक आम के पेड़ पर फांसी दे दी गई। इसका मूल कारण था उन्होंने अठारह में के विद्रोह में नेतृत्व प्रदान किया, जिससे गुस्सा कर अंग्रेज़ों ने 28 मार्च अठारह को फांसी दे दी। बात करते हैं अठारह के विद्रोह के समय हजारीबाग का उपायुक्त डीसी कप्तान सिम्पसन था, जबकि धनबाद की बात करें तो उस समय वहाँ का कप्तान ओकस हुआ करते थे। सारांश के तौर पर अठारह के विद्रोह का प्रारंभ कहाँ से हुआ, उसके प्रमुख स्थान और नेतृत्वकर्ता के बारे में भी हम लोग जानेंगे। जैसे कि अठारह का विद्रोह का प्रारंभ रोहिणी, जो कि देवघर में स्थित है, 12 जून अठारह को प्रारंभ हुआ था। तत्पश्चात इसका आग जो है सो हजारीबाग, रामगढ़ सारे इलाकों में लग चुका था। तो रामगढ़ में 30 जुलाई अठारह को विद्रोह का प्रारंभ हुआ। तदनुपरांत रांची में 2 अगस्त अठारह अगस्त अठारह में रांची और मानभूम दो इलाकों में विद्रोह का प्रारंभ हुआ। रांची में 2 अगस्त अठारह को, जबकि मानभूम जो आधुनिक धनबाद कहलाता है, में 5 अगस्त अठारह को संस्थालों के नेतृत्व में विद्रोह का प्रारंभ किया जाता है। सितंबर महीना में बात करें अठारह में तो 3 सितंबर अठारह को सिंहभूम में भगवान सिंह एवं रामनाथ सिंह के नेतृत्व में विद्रोह को प्रारंभ किया गया। 26 सितंबर अठारह को पलामू में नीलम्बर पीतम्बर के द्वारा विद्रोह का प्रारंभ किया गया था। तो इस तो इस प्रकार हम लोगों ने अठारह के विद्रोह के बारे में मुख्य मुख्य बिंदु के बारे में जाना। धन्यवाद।